अबापती मोदा जी, मैं रेल्वे बजेट ग्रांट्स 2022 पर का समर्थन करने के लिए और अपने मांग को रखने के लिए आपन खड़ा हूँ मैं सबसे पहले देश के प्रदान मंत्री सन्मान या नरेजन मोदी जी, वित्म मंत्री निर्मान सितरमन जी, रेल्वे मंत्री अश्वीनी वैशनव जी, जानवे जी और देशना जी का बहुत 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 दन्यवाद आदा करना चाता हूँ, बहुत ही अच्छा बजेट प्रस्तूत किया, जिसमें महाराश्त के लिए भी और मुंबई सहर के लिए भी बहुत सारे प्रोविजन किये ह महाराश्त के लिए कुल मिलकर 11,903 करोड ओंगोइंग प्रोजेक्स के लिए दिये गए है, जिसमें 35 नए लाइन्स होने वाले है, छे 6,142 किलो मिटर डबलिंग का प्रोजेक्स का भी काम होने वाला है, जिसके लिए 91,133 करोड की व्यवस्ता की गई है, मैं मुंबई शहर क्या और से भी मंत्री महाद जी का अभिन्दन करना चाहूंगा, जिसमें 577.5 करोड रुपे की वेवस्ता वेरियस प्रोजेक्स के लिए की गई है, मुंबई शहर में पिछले दिनों में बहुत सारा काम हुआ है, रेलवेड स्टेशन, ब्यूटिफिकेशन के काम भी बहु अला कर देना चाहूंगा, बजेट में में आज यहां पर भाशन करने के लिए खड़ा होने का मुख्या कारण भी है, कि मुंबई शहर में हर साल 3000 से भी ज्यादा लोग रेलवे में से गिर कर, कट कर मर जाते हैं, अगर मैं भाशन मुंबई शहर के आउर से नहीं करूँगा तो यह मुरूत आत्मा है, हम सबको माप नहीं करेगी, इसलिए मंत्री मोदे जी जो 2014 में विरार से चर्चिगेट एलिवेटेड का एक प्रपोजल था, जिसको पिछले सरकार ने रद किया था, मैं 2014 में चुनकर आने के बाद में सदनन गवडा जी उन दिनों में मंत्री, र बहुत तेजिस से शुरू आ था, जो कुछ कारण से 2019 के चुनाओ के बाद में जो पॉलिटिकल गतिवी दिया हुई, और उसके कारण से धीमा पड़ा है, ने तो यह बहुत तेजिस है काम होकर 2019-2020 में यह शुरू होने वाला था, और यह हो नहीं पा रहा है, और इंदिनों अधिक जी मैं जब 2014 में एक आओर मान कहा था कि इस सब डोर क्लोजर लगाना चाहिए ताकि लोग गीर कर कट कर मरेंगे ने, तो उन दिनों में इसको थोड़ा स्लो गति में लिया गया था, लेकिन इन दिनों में सुरू है कि AC कोचेस बड़े पैमाने पर आ रहे हैं, और ब अगर आप कम करते हो तो बड़े पैमाने पर लोग जाएंगे, AC फर्स्कलास में जाने वाले लोगों को भी है, इसमें जाने के अगर सुविधा देते हैं, बीट्विन AC का फेर और फस्कलास के फेर का भीच का, अगर कोई आप लाते हो, तो इसमें बड़े पैमाने पर हमक पैक जा रहा है तो मुंबई सहर में भी इसको आप देखे कैसा कर सकते कर गए मैं वैसे करना टक का हूँ लेकिन मेरा बजपन पूरा मुंबई सहर में गया है साल में इकाद बार जाता हूँ मत्सकंदा ट्रेन जाती है करना टक को मुंबई से अब यह कुरला से जाती है एक हम लोगों को लाब इसमें होगा इसमें सिर्फ करनाटक के लोग जाते नहीं है तो महारास्ता गोवा और के लोग भी बड़े पैमाने इस ट्रेन से सफर करते हैं दूसरे छोटी सी मांग मैं करूँगा मैं बहुत प्रैक्टिकल हूँ जहाँ पर कंजेस्टन लाइने वहाँ पर चोटे लोग रहते हैं सामाने लोग रहते हैं उनको बहुत लंबा जाकर फिर आपस टेक्सी या रिक्सास आने के लिए और परिशानी होती है तो एक छोटा सा काम अगर होता है तो बहुत बड़ी रहत लोगों को मिलेगी मुंबई के बारे में और एक बात ध्यान में लाना चाहूँगा मेरे मित्र अर्विन सावन जी ने जो छत्रपती सिवाजी महराजी का पुतला लगाने का एक प्रपोजल बहुत दिनों से पेंडिंग है मैं जब कॉर्पेशन में था तो हमारी पार्टी के एक नगर से उख दिली पटेल उन्होंने ये प्रपोजल किया था वो डेपूटी मेयर थे उन दिनों में तो ये प्रपोजल पूरा कॉर्पेशन ने ठराव करके भेजा हुआ है तो इसको आप जड़ा देखे कैसा हो सकता है नाना संकर सेट के बारे में बहुत दिनों से मुंबई सेंट्रल को नाम देने का लोग डिमांड कर रहे हैं नाना संकर सेट ने रेलवे को उन दिनों में बहुत मदद किया था आर्थिक रूप से भी और उनका बहुत बड़ा योगदान है मुंबई सेर के लिए तो उनका अगर आप नाम मुंबई सेंट्रल को देते तो बड़े पैमानें पे जो हमारे मराटी भाषिक लोग है उनको बड़ी प्रसंदता होगी इसके बारे में आप देखे कैसा कर सकते हैं मंतरी मदे एक छोटा विशे है जो रेलवे में बूट पॉलिस करते हैं बूट पॉलिस करने वाले लोगों का एक टेंडर निकाला गया ऐसा बार बार लोग आकर शिकायद करते हैं मैं मानता हूं कि टेंडर न निकालते हुए अगर जुना उनका लाइसंस पी अगर काम है तो उसको लाइसंस पी बढ़ा हिए लेकिन टेंडर के भीगरी लोगों को काम मिले इस प्रकार के एक व्यवस्ता करिए रेलवे में पैसेंजर बहुत बड़े है और इसलिए हर सेशन पर और अधिक बुट पॉलिस वालों लोगों को गर्म बिठाते हैं तो पूरे देश बर में बहुत बड़े पैमाने पे लोगों को रोजगार मिलेगा इस बात के भी मैं यहाँ पर मांग करता हूँ मंतरी मोदरी एक रेलवे लाइन के जोपड़ पट्टी वहां से होंका बहुत बड़ा मसला बहुत सालों से मैं 18 साल से इसके उपर काम कर रहा हूँ और मैं मानता हूँ कि दानवा जी इसके उपर काम में लगे वे आपके आदेश से और बड़े पैमाने पे लोगों को इससे रहात मिलेगी देश के प्रदान मंतरी जब सबको हक्का पक्का घर देने की बात करते हैं तो लाखों लोग सारे देश में रेलवे लाइन के बाजू में बसे बरसों से बसे हैं तो इस बारे में एक निर्णे आप जल्दी करेंगे तो मैं मानता हूँ कि एक बहुत बड़ा काम होगा मैं आपको विशेष धन्यवाद रेल कवच के बारे में देना चाहूँगा कि आने वाले 10 साल में गलती से भी एक भी एकसेजन नहीं होगा इस प्रकार का ये टेकनोलोजी है और ये टेकनोलोजी इंप्लिमेंट होने के बाद में उसी जो वरतमान विवस्ता में 25 प्रतिसद और ज्यादा हम सर्वीस लोगों को दे पाएंगे इतनी बड़ी इसमें त टेकनोलोजी मांगेंगे इसलिए देश के प्रजान मंत्री ने इतना बड़ा काम करने का उसर हमारे सिस्टम के लोगों को दिया इसलिए मैं उनका भी अभी अभी नंदन करना चाहूंगा और रेल मंत्री ने का था आपने आप गए थे और प्रामिस करने के कुछी दिनों क के बाद में आप उसका ट्राइल लिया इसलिए मैं फिर एक बार आपका अभी नंदन करना चाहूंगा बुलेट ट्रेन का काम बुलेट स्पीड से करिए इस बात की में मांग करना चाहूंगा विपक से लोगों को कुछ भी कहते हैं कहने कहने दीजिए आप देखिए जब इस दिन बुलेट ट्रेन सुरू होगा उस दिन सबसे पहला सफर करने वाले यही लोग होंगे यही लोग सफर करेंगे उसमें इसलिए बुलेट ट्रेन का काम आप बहुत बुलेट स्पीड में करिए एक लास पॉइंट बता कर अपनी बात को में पूरा करूंगा जब मैं सुविधान सबा में MLA के रूप में काम करता था तो हमारे जो स्टेशन से मुंबई शेर में उसको पीपीप मॉडल में काम करने के लिए FSI बढ़ा कर देकर कमर्शल कॉंप्लेक्स हर रेलवे स्टेशन पर रफ हो इसका काईदा बनकर आज पात साथ साल हो गए इस बात को अगर आगे बढ़ाते हैं तो रेलवे को एक रुपया भी खर्चा ना करते हुए लोगों को सुविधा मिलेगी और बड़े पैमाने पर रेविन्यू आएग मेरे विशे को सुना बाखी के तव साथ काम होते रहेंगे लेकिन आपके बजेट के भासन उत्तर में रेलवे लाइन के बगल में सटे हुए जोपड़ पटी वासियों को एक बहुत बड़ी आगर आत आप दिलाते हो तो आजादी के अमरुत महसों के पहले उनको एक बहु नच्माट किजे. Thank you.